हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में सभी दोस्तों का दिल के से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं सिर्फ आपको ये बताऊंगी कि जिसको बिल्कुल भी सिलाई नहीं आती है, एक परसेंट भी जिसने कभी ज़िंदगी में कुछ नहीं सिला है, तो उसको सूट कैसे सिलने हैं। सबसे पहले जो भी आपका सूट है, अगर आपका गला है तो गले को आप ऐसे कटिंग कर लीजिएगा बड़े सिंपल तरीके से, इतना छोड़ के, इसको आधा इंच छोड़ के, और ऐसे आप उसको रख लीजिएगा। ऐसा रखने के बाद आपको क्या करना है, सिर्फ कुछ भी नहीं करना है। सबसे सिंपल तरीका है ये आज तक का जो मैंने किया था, क्योंकि मैंने एक दिन भी सिलाई नहीं सीखी है। तो ऐसे ही आप सीख सकते हैं। जैसे कि मुझे सिर्फ ये ज़्यादा बड़े गले पहनती नहीं हूँ मैं, तो इसलिए सिर्फ साढ़े छः इंच का गला है तो मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है और इसको ऐसे मैं पूरा ये काट दूँगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपने, जैसे साढ़े छः का रखना तो साढ़े छः का रख सकते हो, सात का करना तो सात का रख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया अपना सूट। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको बीच का इसका फ्रंट लेना है, बिल्कुल जैसे ये लेस है तो लेस का किनारा आया हुआ है, तो उसके बाद हम इसको ऐसे ले लेते हैं, ये हो गया सीधा। तो अभी आपको देखिए, अभी कुछ नहीं करना है। जो भी आप एक सूट बाहर से सिलवाते हो, जो भी एक सूट, कोई भी एक सूट आप जैसे बाहर से सिलवाते हो तो उसको ऐसे ही, जैसे मेरा पुराना सूट है, वैसे तो ये भाभी ने सिला था ये, तो मैं इस सूट को ले लेती हूँ। ये सूट हमने ऐसे किया और इस पर सिर्फ आधा आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा, क्योंकि ये धोने की वजह से सिकुड़ गया है, सिर्फ आधा आधा इंच हमको यहाँ से लेना है ज़्यादा। यहाँ से हमको सिर्फ आधा इंच कपड़ा ही एक्स्ट्रा लेना है। तो ऐसे हमें सिर्फ कुछ नहीं करना है, यहाँ से निशान लगा लीजिएगा पहले। इसको ऐसे किया सीधा और गले से इधर इधर निशान लगा लीजिएगा। ऐसे निशान लगा के ये वाली जो अपनी बाजू जॉइंट होती है जहाँ से कंधा ऐसे ले लीजिएगा और ये हो गया। और उसके बाद ये दिख रहा है, इससे आधा आधा इंच हमको लेना है ज़्यादा।
ऐसे करके आप पूरे पे नीचे लेंथ तक ऐसे ही इसको कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे को क्या करना है, इससे दो दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा ले लेंगे ऐसे, जितना आधा इंच उससे ज़्यादा निशान लिया है तो उससे दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा ऐसे पूरा ले लेंगे इसको। ऐसे, ठीक है। ऐसे दो दो इंच का हर जगह से ले लेंगे। यहाँ से हमको नहीं लेना है, मोढे से हमको नहीं लेना, सिर्फ दो इंच यहाँ से लेना है एक्स्ट्रा, ठीक है। मोढा जितना है हमने इतना ही काटना है, क्योंकि आधा इंच जितना अंदर जाता है हम उतना ले चुके हैं। तो अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग। तो कटिंग कैसे करनी है हमको, सेम इसका कुछ नहीं काटा है, ये कटिंग कर दी जो दो इंच एक्स्ट्रा लिया था उसकी, ठीक है। यहाँ पे कट किया हमने, यहाँ कमर की वजह से थोड़ा सा गहराई में था, यहाँ हिप पे से था, और ये आ गया अपना झोली पे से, और ये हमने इसको काट दिया, ठीक है। लेस को बाद में कट करके मैं इसको निकाल के लगा दूँगी। तो ये बन गया अपना हिस्सा फ्रंट वाला, ठीक है। ये देखिए अपना फ्रंट वाला हिस्सा बिल्कुल सही से कट गया। सूट के ऊपर लिया मैंने आधा इंच ऊपर से लिया है मोढे के बाद से, जहाँ पे अपने कंधे के नीचे होता है, और ये लिया है मैंने दो इंच एक्स्ट्रा इसमें, यहाँ से यहाँ अपने कंधे के नीचे से ये ब्रेस्ट हो गई, ये कमर हो गई, ये हिप हो गई, और ये हो गई अपनी झोली। अभी क्या करना है हमने, अभी ले रही हूँ मैं इसका पीछे वाला पार्ट, आगे का हमने काट दिया है। तो ये है अपना पीछे वाला पार्ट। पीछे वाले पार्ट को हमने किया फोल्ड इधर से, जैसे ये पूरा खुला है तो ये वहाँ एक साइड से छोड़ के यहाँ से ये मुड़ा हुआ यहाँ से लेना है हमको। अब ये उठा दिया, अब ये रख दिया नीचे। अब रखने के बाद जो पार्ट की हमने कटिंग की है उसको उसके ऊपर रख दो सेम।
सेम रख के जो आगे वाला पार्ट हमने काटा था सूट का, उसके बिल्कुल सेम कटिंग करनी है इसकी। कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी, सिर्फ जो हमने पीछे वाला हिस्सा, आगे वाला हिस्सा काटा था, पीछे वाले हिस्से की सेम कटिंग करनी है आपको, ऐसे ऐसे बस। देखिए मैं इसको काट रही हूँ। बस ऐसे कटिंग करनी है। देखिए मैंने कुछ भी नहीं किया है। ये सबसे आसान तरीका है। मैं दस साल सिलाई कर चुकी हूँ। मैंने बाहर से बहुत, बाहर वालों की ही की है, बाहर के सूट सिलती थी मैं, लेकिन अभी तीन साल से नहीं नहीं सिल रही हूँ। ये देखिए, और मैंने ना, कोई यकीन नहीं करेगा, मैंने कभी आधे घंटे के लिए भी किसी के पास सिलाई नहीं सीखी थी। ऊपर से ये किनारी है तो हम इसको निकाल देंगे। ऐसे ही आप भी कर सकते हो। जो ये गला है ना, गला है तो गला है यहाँ पे आप छोटा सा कट लगा लो, यहाँ पे छोटा सा कट कर सकते हो। और कट करके जैसे कि सिर्फ निशान लगा लेना है, जितना गला है ये इतना निशान लगा लीजिए। और यहाँ से आप फिर पीछे वाला गला निकाल सकते हो। मुझे थोड़ा बैक का गला डीप पसंद है तो मैं इसको डीप बनाऊंगी। तो जैसे ये ले लिया मैंने, इतना ले लिया, छः इंच का, सात इंच का आप अपनी मर्ज़ी से निकाल सकते हो। तो मैंने ये साढ़े सात इंच का कर दिया है। ये देखिए, बस गोलाई कोई भी आए कोई टेंशन नहीं होती है, ठीक है। ये आपको ऐसे कट करना है। ये मैंने इसको ऐसे काट दिया। ये अपना हो गया सूट तैयार। ये अपना सूट तैयार हो गया, आगे का और पीछे वाला हिस्सा। अब रह गई है सबसे बात कि गलों की, ये गले कैसे जोड़ते हैं, कातर कैसे निकालते हैं, उनकी कतरन होती है जो, जिसको बिल्कुल भी गला ना बनाना आता हो उसकी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। अभी बाजू और बता देती हूँ। जो बचा हुआ कपड़ा था उसको कैसे लेना है, बचे हुए कपड़े को ऐसे करके चार भागों में बांट देना है। लंबाई की तरफ में ये किनारी आ रही है तो सबको दिख रहा होगा। अब हमको वही अपना सूट लेना है जो पहले सिला हुआ था। पहले सिले हुए को उल्टा करो और उल्टा करके इसको ऐसे रखो।
ऐसे रखने के बाद आप इस पे निशान लगा लो, जितनी भी लेंथ करनी है आपको लेंथ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे निशान लगा लो, मेरे को इतनी ही लेंथ चाहिए। तो इतने करके जैसे कि चार पाँच तक की बाजू ही मेरे को सही लगती है तो साढ़े चार की मैं ले लेती हूँ। साढ़े चार की लेके बिल्कुल इसको सीधा निशान लगाना है। ये भी यहाँ से साढ़े यहाँ से चार की, साढ़े चार की भी ले सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ यहाँ पे इसको ऐसे कट कर लेंगे। ऐसे कट कर लिया। उसके बाद जितनी भी अपनी बाजू की मोटाई है, गोलाई है, उसको नाप लेंगे। यहाँ से ऐसे शोल्डर से ऐसे करके, ठीक है। लूज ही रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। तो मैं ले लेती हूँ यहाँ पे छः की और यहाँ पे ये काट देती हूँ मैं इसको। दो इंच, डेढ़ इंच का कट कर लेती हूँ। देखिए तो यहाँ पे छः की ली थी तो छः से हम लेंगे इसमें दो इंच एक्स्ट्रा। तो ये मिला दिया बस। ये हो गई अपनी बाजू की कटिंग। इससे सिंपल बाजू की कटिंग आपको कहीं भी नहीं देखने को मिलेगी। सब क्या करते, वीडियो बनाते हैं, दिमाग घुमा देते हैं, कुछ समझ नहीं आता तो वो सब उल्टा पुल्टा बन जाता है। ये देखिए, ये बन गई अपनी बाजू। तो ये अपनी फुल सूट की हो गई है सबसे सिंपल तरीके से कटिंग। तो फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताते हैं गला वला कैसे जोड़ना है और ये सूट कैसे सिलेंगे। Thank you so much दोस्तों।